हाय एवरीवन, तो आज मैं Nariyal ke laddu बनाने जा रही हूँ और ये बिना गैस जलाए, बिना चाशनी, बिना गुड़, बिना शक्कर के बहुत ही स्वादिष्ट लड्डू बन के तैयार हो जाएगी। और ये राखी स्पेशल लड्डू है, तो आइए बनाते हैं। तो यहाँ पर देखिए एक कटोरी बराबर मैंने पेठा ले लिया है, सफ़ेद पेठा, और ये है नारियल का बुरादा या नारियल का खोपरा भी बोल सकते हो। तो ये एक कटोरी है और इसे हम कद्दूकस कर लेंगे इस तरीके से। तो इसे हमको कद्दूकस करना है, इसे पीसना नहीं है हमको, इस तरीके से ही करना है। तो आप कोई से भी फ्लेवर का पेठा ले सकते हो और ये झटपट से बनने वाली लड्डू है। इसमें कोई भी काम झाम नहीं है, कोई भी ज़्यादा मेहनत नहीं है। बस आपको कद्दूकस करना है इस तरीके से पेठा को, और उसके बाद खोपरा में मिक्स करके लड्डू बना लेना है। ना ही इसमें आप घी डालेंगे, ना ही तेल का इस्तेमाल करेंगे, कुछ भी नहीं है। बस देखिए इस तरीके से कद्दूकस कर रही हूँ मैं। तो ये देखिए आप ज़्यादा क्वांटिटी में भी बना सकते हो, मैंने कम लिया है तो आप ज़्यादा भी बना सकते हो, ज़्यादा चीज़ें ले लीजिए, इन दोनों की मात्रा बढ़ा लीजिए। तो चलिए अब इसमें हम नारियल का बुरादा भी मिक्स कर देंगे कद्दूकस किए हुए पेठे में। और यहाँ पर मैं इलायची वगैरह, ड्राई फ्रूट वगैरह कुछ भी नहीं डाल रही हूँ। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट कोई सी पसंद करते हो तो डाल सकते हो, पर मैं ऐसे ही बनाऊंगी क्योंकि इसमें खुद का अपना फ्लेवर होता है पेठा में, तो हमें कुछ भी डालने का ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। क्योंकि होटलों में जब पेठा बनता है तो उसमें केवड़ा एसेंस या इलायची फ्लेवर इसमें मिक्स करके ही उन लोग बनाते हैं, इसीलिए मैं यहाँ इलायची वगैरह नहीं डाल रही हूँ। आप चाहे तो इलायची कूट करके डाल सकते हो, या तो फिर कलरफुल भी बनाना चाहते हो तो कलर भी आप इसमें मिक्स कर सकते हो, मतलब फूड कलर डाल सकते हो और रंग बिरंगी लड्डू तैयार कर सकते हो। और मेरे घर में जो Nariyal ke laddu है ना, ऐसे ही वाइट पसंद करते हैं, इसलिए मैं कोई भी कलर इसमें नहीं डाल रही हूँ, नहीं मिक्स कर रही हूँ। तो बहुत जल्दी बन जाती है ये लड्डू, बिल्कुल टाइम नहीं लगती है और दो ही चीज़ों से बन के रेडी होती है, नारियल का खोपरा और ये पेठे से सफ़ेद पेठा। तो ये जो कद्दू का जो पेठा होता है ना, होटलों में बिकता है, वही वाला है। तो इस तरीके से देखिए मैं लड्डू बना ले रही हूँ और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो, ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगा, एक महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हो। तो ये देखिए सारे लड्डू मैंने बना के इस तरीके से तैयार कर लिया है। और मेरे चैनल पे कच्चे Nariyal ke laddu ki recipe है, बर्फ़ी की रेसिपी है, नारियल के लड्डू की और भी रेसिपी है, आपको मिल जाएगी, स्वीट रेसिपी मिल जाएगी मेरे चैनल पे। छत्तीसगढ़ बस्तर की बहुत सारी रेसिपी आपको मिल जाएगी। यदि आज पहली बार देख रहे हैं मेरे चैनल को तो पूरी रेसिपी चेक कीजिएगा, आपको मिल जाएगी। तो ये देखिए दस मिनट में मेरा ये नारियल का लड्डू बनके बिल्कुल तैयार है, बढ़िया एकदम सफ़ेद और गोल गोल। तो इस तरीके से आप भी इस राखी, इस लड्डू को ट्राई कीजिए, सच्ची बता रही हूँ, टेस्टी के साथ साथ जल्दी से भी बन जाती है और आप लोगों को अच्छी लगेगी। इस तरीके से आप बनाइएगा राखी में।
हाँ तो मैं बता रही थी कि आप इस तरीके से आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हो। अच्छे से डब्बे में बंद करके आप इसे बना करके एक महीने तक खा सकते हो। देखिए, और इसमें घी वगैरह कुछ भी हमको डालने की ज़रूरत नहीं है, तो आप इसे आराम से एक महीने स्टोर कर सकते हो इस तरीके से। तो इस तरीके से आप स्टोर करके रखिए, चाहे तुरंत बना के खाइए, बहुत टेस्टी लगती है और जल्दी बनती है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ एक लाइक कर देना, चैनल पे न्यू रहते हो तो सब्सक्राइब कर देना, और एक घंटी रहती है छोटी सी, उसे भी दबा दीजिएगा, ताकि जब भी मैं नई नई रेसिपी डालूँगी ना, उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचेगी। तो आज के लिए इतना ही, जल्द मिलती हूँ एक नई video में एक टेस्टी सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।